दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। गाइस, इस वीडियो में हम लोग बहुत ही शॉर्ट में analysis करेंगे SIN vs RAN, मतलब सिंहभूम वर्सेस रांची के बीच जो खेला जाएगा JHARKHAND T20 का मैच। गाइस, रांची ने अपना दो मैच खेलते हुए दोनों मैच विन किया, वहीं पे सिंहभूम ने भी ना एक ही मैच खेला है बट एक मैच विन किया। तो दोनों टीम का हालत इस लीग टेबल में बहुत ही अच्छा है फिलहाल, बट ये इनिशियल मोमेंट है गाइस, और आप बोल सक-, बोल सकते हो इनिशियल स्टेज है इस टूर्नामेंट का। हम लोग डिटेल्स में analysis करेंगे लास्ट ईयर के रिकॉर्ड्स और लास्ट मैच के ट्रेंड के साथ इस वीडियो में। तो काइंडली वीडियो अंत तक देखना, पसंद आए तो लाइक करना, एंड अगर चैनल में आप न्यू हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो वीडियो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करते ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, क्योंकि इसके बाद ये आज का दिन का ना पहला JHARKHAND T20 है, और जो सेकेंड मैच होगा ना उसका डेमो टीम आपको कहाँ पे मिलेगा, मिलेगा टेलीग्राम पे। और अगर मैंने ये मैच खेला तो इसका भी डेमो टीम आपको मिलने वाला है सीधा सीधी टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना वीडियो के डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से, या फिर कमेंट सेक्शन में जो लिंक मिलेगा ब्लू कलर का, उससे भी आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो। और आप चाहो ना तो सर्च भी कर सकते हो एट द रेट लगा के टीम सेवेंटी एफ, बट मैं प्रेफर करूँगा लिंक जो है ना उसी से ज्वाइन हो जाओ for final update, for future update. फिलहाल दो सीरीजेस आपको मिल रहा है, JHARKHAND T20, Trinidad T10, और मंडे से स्टार्ट होगा ECS, उसके भी कवरेज आपको इस चैनल में मिलेगा। डोमेस्टिक मैचेस की एक्सक्लूसिव कवरेज और बड़े इंटरनेशनल मैचेस का डेमो टीम मिलेगा कहाँ पे, डेमो अपडेट और फाइनल अपडेट मिलेगा टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम जुड़ जाना डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से। आता हूँ मैं इस मैच के analysis में। 9 बजे मैच स्टार्ट होगा JSCA stadium Ranchi में। गाइस क्लाउडी वेदर है, देखो 9 बजे मुझे नहीं दिख रहा था जब मैं वेदर रिपोर्ट सर्च किया, जब मैच स्टार्ट होगा उस टाइम पे शायद बारिश ना हो, बट मिड मैच में या फिर सेकेंड इनिंग्स में बारिश आ सकता है। तो ये एक प्रोबेबिलिटीज़ है गाइस, यहाँ पे 100% कंफर्मेशन कोई भी नहीं दे सकता बारिश होगा या नहीं होगा। मैं भी गूगल देख सकता हूँ, आप भी देख सकते हो, तो सर्च एक बार कर लेना इन्वेस्टमेंट से पहले। 140 160 एवरेज स्कोर इस ग्राउंड में। रांची से अगर ध्यान दोगे, इनसे जो ओपनिंग आ रहे कौन, अरविंद, अर्नव वन डाउन, ओ, ओ, इनके साथ, सॉरी अरविंद और अर्नब आ रहे ओपन, वन डाउन आ रहे रॉबिन मिंज, फिर एम कोनन कुरैशी। अब देखिए इन्होंने जो लास्ट मैच खेला था ना, किसने गाइस, रांची ने, डेफिनेटली रांची ने। रांची ने जो अपना लास्ट मैच खेला उसमें क्या हुआ था, उसमें ना बारिश आ गया था, जिसके कारण ना मैच बहुत ही रिड्यूस हो चुके थे, और उसमें रॉबिन मिंज आए थे वन डाउन, और बाकी किसी को बैटिंग करने का ना ज़रूरत नहीं पड़ा, और ये लोग समहाउ डीएल मेथड से इन्होंने विन कर चुके थे वो मैच। इससे पहले वाला मैच ये गाइस कैसे विन किया था, ये गाइस, अ, जो, अ, क्या बोल सकते हैं हम लोग, टाइट हो गया था, उसके बाद जो सुपर ओवर होता है उसके बाद जाके जीता है। तो दोनों मैच इनका ना ऐसा नहीं था कि कन्विंसिंग विन था। ये मैच तो गाइस ये हार भी सकते थे अपना लास्ट मैच, बट उन्होंने विन कर गया बारिश के चक्कर में। तो डेफिनेटली टीम डिसेंट है, स्पेशली अगर इनका बॉलिंग अटैक से हम लोग बात करें। अर्जू सोनी सोनूटी विकेट निकाल रहे हैं कंसिस्टेंटली। संकट त्रिपाठी कल नहीं खेला था, मतलब लास्ट डे नहीं खेले थे। अगर ये खेलता है ना, ये 4 ओवर वाले बॉलर है। पहला मैच में शायद इनको चोट लगा था, इसके कारण फिनिश भी नहीं कर पाया था, बट खेलेगा तो मस्त भी हो जाएगा।
मस्ट पिक नहीं, आप ट्राई कर सकते हो। अमन ने लास्ट मैच में तीन ही ओवर डाला था, बट इस टीम से प्रमुख बॉलर कौन है आपको पता है? अजूस अजय सोनूटी, ये आपके लिए प्रमुख बॉलर होगा, लेग स्पिनर है। दूसरा कौन है? सचिन यादव, हर्ष राणा। अब यहाँ से हर्ष राणा एक प्रमुख बॉलर है, अजय सोनूटी, ये चार चार ओवर कराएंगे। ये डेथ ओवर में बॉलिंग कराते हैं तो विकेट मिलता है, अदरवाइज विकेट ना भी मिल सकता है, क्योंकि ज़्यादातर विकेट इनको दोनों मैच में दोनों विकेट जो मिला है ना, ये डेथ ओवर्स में ही जाके इनको घूम फिर के मिलता है। तो ये अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है तो इनको आप ड्रॉप रोटेट कर सकते हो, सॉरी बॉलिंग नहीं बैटिंग फर्स्ट होता है तो ड्रॉप रोटेट करना, बॉलिंग फर्स्ट में मस्ट पिक बनाना। अब देखिए जनता ना इनके बारे में नहीं सोचेंगे, इनको ड्रॉप करके आएंगे इस मैच में, कर सकते हैं। बट मैं क्या बता रहा हूँ पता है, इस टीम का ना प्रमुख बॉलर है अभिषेक यादव लास्ट सीजन के हिसाब से, ठीक है। मैं नीचे रिकॉर्ड बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कीजिए। अब देखिए एम डी कुनोन, इन्होंने चार चार ओवर तो डाल रहे हैं, चाहो तो ट्राई कर सकते हो, राइट आर्म ऑफ स्पिन कराता है बंदा। ओपोनेंट के पास कितने लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है एक बार देख लेना। रॉबिन ने लास्ट मैच में वन, वन डाउन खेले थे, उससे पहले अर्नव और अरविंद ओपन करेगा। गाइस इस टीम का अगर बैटिंग यूनिट देखोगे ना, मैं मानता हूँ कि इनके ऊपर गाइस कंप्लीटली डिपेंडेंट है ये टीम। यही टीम अगर बैटिंग फर्स्ट करेगा तो गाइस ये टीम फंस जाएगा, क्योंकि इनके पास दो ही बैट्समैन है टॉप ऑर्डर में। अगर विकेट गिरता है तो मिडल ऑर्डर कोलैप्स होना ना एकदम से लाजमी है। तो उस कंडीशन में मैं इस टीम से कम प्लेयर लूंगा अपनी टीम में। Opening bowling Harsh Aman, M D Conan, death में कौन? हर्ष कराएगा, सचिन यादव कराएंगे, अजय टी। बिकॉज डेथ में कराएगा इसलिए मैं मानता हूँ कि हर्ष और सचिन मस्ट भी होना चाहिए अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ। अजय टी को दोनों कंडीशन में रखना पड़ेगा। लास्ट सीजन का अगर रिकॉर्ड देखोगे ना, दो प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा मिलेगा। अरविंद उनमें से तेईस का एवरेज से रन बनाया था लास्ट सीजन में, और अर्नव सिन्हा ने ज़्यादा नहीं सोलह का एवरेज से रन बनाया। बट डोमेस्टिक में रिसेंटली पाँच मैच में ना अड़तीस का एवरेज से अर्नव सिन्हा ने अच्छा खासा बैटिंग किया है, 102 रन बनाए, ज़्यादातर मैच में नॉट आउट थी शायद, इसके कारण एवरेज थोड़ा हाई है। तो आप ये दोनों प्रमुख बैट्समैन हैं, इनको छोड़ोगे तो रॉबिन मिंच ने लास्ट सीजन में ना, लास्ट सीजन में नहीं डोमेस्टिक में 21 मैच में 55 का एवरेज से अच्छा खासा रन बनाया, बट ज़्यादातर मैच अंडर 19 है, इनएक्सपीरियंस है। बाकी इनका कोई अच्छा बैट्समैन है नहीं। But Abhishek Yadav last season में ना 11 मैच में 12 विकेट निकाला था गाइस इसी टूर्नामेंट का लास्ट सीजन में। चार मैच में चार विकेट रिसेंटली एक डोमेस्टिक टी ट्वेंटी टूर्नामेंट में निकाल के आ रहा है। हर्ष राणा लास्ट ईयर कुछ खास किया नहीं था, बट करेंटली डोमेस्टिक परफॉर्मेंस और इस सीरीज में बिकॉज ये डेथ ओवर करा रहा है ना इनिंग्स का अंतिम ओवर, वहाँ पे ना एक आधा विकेट इसको मिल रहा है। नीचे से Conan Qureshi domestic record decent है, बट इस सीरीज में अगर देखोगे तो गाइस मेरे हिसाब से ये बैटिंग से कम और बॉलिंग से ज़्यादा पॉइंट देते हुए दिख रहा है, बट प्लेयर अच्छे हैं। ओपोनेंट के पास अगर लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन एक दो रहेगा तो आप जरूर ट्राई करो। अजूस अजय सोनूटी लास्ट ईयर कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं था, बट इस साल इस टीम के पास ज़्यादा स्पिनर नहीं है तो प्रमुख बॉलर बन चुके हैं। ओम सिंह ज़्यादा कुछ खास नहीं है। तो अब देखो सॉरी ओम सिंह अंडर 16 खेल के आ रहा है, इसीलिए मैं ज़्यादा कुछ खास नहीं है, जेल में ट्राई करना अगर खेलते तो। गाइस अगर देखोगे ना इस टीम के पास संकट का छः मैच में छः विकेट था, तो ऐसा कोई भी प्लेयर मुझे दिख नहीं रहा है जो भयंकर वाले बैट्समैन है और कोई भयंकर वाले बॉलर है। Still Abhishek Yadav decent bowler है जिनको लास्ट मैच में सिर्फ दो ही ओवर मिला।
तो समहाउ ये टीम विन तो कर रहे हैं बट मुझे ज़्यादा कन्विंसिंग लग नहीं रहा। वहीं पर अगर सिंहभूम देखोगे ना, मुझे बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट और कंसिस्ट गाइस अच्छा टीम लग रहा है। अगर ये चेजिंग करेगा ना, मेरे हिसाब से बहुत ईजी चेज होगा। जैसे कि लास्ट मैच में बड़ा टारगेट चेज कर रहा था ईजी चेज किया था। हिमांशु था, आए थे ओपनिंग अर्यमन के साथ। वन डाउन मोहित कुमार, सभी गाइस पॉजिटिव लगे बड़े बड़े शॉट्स लेते हुए दिखा है। सुमित कुमार क्या ही कमाल का इनिंग्स था लास्ट मैच में 86 रन का। बालकृष्णा लास्ट मैच में चार ओवर डाले थे, साथ ही साथ ये मिडल ऑर्डर बैटिंग करेगा। तो ये प्रमुख गाइस पार्ट होगा इस टीम का और बढ़िया कैप वीसीपी के बिकॉज़ डेथ कराएगा। देखो, हर मैच में ना इतना पिटाई नहीं होता है। लास्ट मैच में सुप्रिया चक्रवर्ती ने उन्नीस बॉल में चालीस पिटाई किया था और ये इनिंग शायद आपको रिपीट ना दिखे। तो बालकृष्णा को ज़रूर रखो। सोनू कुमार सिंह एक अच्छा पिक है। मोनू कुमार बहुत ही अच्छा बॉलर है गाइस। नीचे से रिशु ने लास्ट मैच में पिटाई खाया था, बट रवि यादव ने दो ओवर में एक विकेट निकाले थे, उन्नीस रन। गाइस, रवि यादव अच्छा बॉलर है, स्टेट लेवल प्लेयर है। तो मेरा क्या मानना है पता है, मेरा मानना है कि ये जो टीम है ना, ये टीम बहुत ज़्यादा बेटर टीम है कंपेयर टू इनके ओपोनेंट रांची। तो मैं इनके फेवर में टीम बनाना पसंद करूंगा और डेफिनेटली मैं आपको भी सजेस्ट करूंगा। और रवि यादव आपके लिए बहुत बढ़िया पंत है। यहाँ पे लास्ट मैच में किसने बॉलिंग किया था पता है, मोहित कुमार ने दो ओवर डाला था, बट ये ना ऑलराउंडर नहीं है गाइस, ये ना बैट्समैन है, पार्ट टाइम बॉलिंग कराता है। तो हो सकता है इस मैच में रवि यादव आपको ओवर कंप्लीट कराते हुए दिखे और अच्छा पिक है। Opening bowling Monu, Balkrishna, Rishu, death में बालकृष्णा, मोनू और रिशु। गाइस अगर इस टीम का बॉलिंग फर्स्ट हुआ तो मैं इनके ज़्यादातर बॉलर्स अपनी टीम में ट्राई करूंगा। मोहित लास्ट सीजन में अगर देखोगे एवरेज इनके ओपोनेंट के प्लेयर्स के से एवरेज ज़्यादा है, तीस के एवरेज से 212 रन, बड़े बड़े शॉट्स खेलते हैं। सुमित का लास्ट सीजन का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं था, बट इस सीजन में अच्छा स्टार्ट मिला है इनको। आर्यमन का नौ मैच में बाईस का एवरेज अच्छा खासा है। बाकी अगर देखोगे बालकृष्णा का 10 मैच में 29 के एवरेज से 200 रन थे, 30 ओवर में 10 विकेट। अब देखो इनके बॉलर्स का हालत देखो, कितने अच्छे अच्छे बॉलर्स है। 10 विकेट है बालकृष्णा जी का। रवि यादव स्टेट लेवल है, हर मैच में एक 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 विकेट है। ऋषि चौहान डोमेस्टिक में 20 मैच में 31 विकेट है, बट मुझे लगता है कि शायद ये आपको ओवर कंप्लीट कराते हुए इस मैच में ना दिखे, क्योंकि इनके पास अच्छे बॉलर्स हैं जिनसे ओवर कंप्लीट कराना चाहिए। जयप्रकाश यादव अगर खेलता है तो टॉप ऑर्डर में खेलेगा। सोनू गाइस स्टेट लेवल प्लेयर है, फिलहाल लास्ट सीजन में भी 9 मैच में 31 ओवर में 14 विकेट, ये बैट फर्स्ट हिटिंग भी कराते हुए आपको दिखेगा। मोनू कुमार सबको पता है झारखंड के लिए स्टेट लेवल खेलते हैं, तीन एक दो तीन एक है इनका लास्ट मैचेस के परफॉर्मेंस झारखंड के लिए। आशीष कुमार जूनियर डोमेस्टिक प्लेयर है, जुनैद अशरफ अगर खेलता है तो डेथ बॉलर हो जाएगा। तो ओवरऑल देखोगे इस टीम के पास क्या है गाइस, सब कुछ अच्छे प्लेयर है। एक है स्टेट लेवल, दो है मोनू, तीन है सोनू, तीन प्लेयर हो गया। बालकृष्णा लास्ट ईयर के अच्छे परफॉर्मेंस, तो गाइस ये कमाल का पिक है टीम है और मैं मानता हूँ कि बॉल फर्स्ट हुआ तो इनके फेवर में बना सकते हो। फिलहाल देखो मैंने बालकृष्णा को कैप्टन बनाया और मोनू कुमार जो झारखंड स्टेट लेवल प्लेयर है उसको मैंने वीसी बनाया। देखो आप ना मोनू को कैप्टन बना सकते हो अगर बॉलिंग फर्स्ट हुआ, और सोनू कुमार सिंह को ना बैट फर्स्ट हुआ तो कैप वीसी बना सकते हो, क्योंकि ये भी आपको बैटिंग से पॉइंट देगा। बालकृष्णा मेरा मानना है कि बैट फर्स्ट हुआ तो ज़्यादा बेटर है as captain vice captain, no doubt death bowling कराएगा, बट मैं मानता हूँ मोनू कुमार ज़्यादा बेटर बॉलर है।
फिलहाल मैंने मोहित को रखा ए को रखा। सुमित कुमार बैट फ़र्स्ट करेगा तो मस्ट पिक, लास्ट मैच का अच्छा परफॉर्मर है। बैट सेकंड करेगा उस कंडीशन में जेल में रोटेट करना। फिलहाल एसी ने हमारे पास है Abhishek Yadav, left arm orthodox, मैं पसंदीदा प्लेयर है इस टीम से। हर्ष राणा बॉलिंग फ़र्स्ट करता है तो ही इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज एम डी कोनून को भी ट्राई कर सकते हो या फिर गाइस आप दोनों में रोटेशन कर सकते हो, क्योंकि हर्ष राणा डेथ में बॉलिंग करा रहा है तो विकेट मिल रहा है समाओ। अजय सोनूटी मस्ट पिक है और एस यादव बॉलिंग फ़र्स्ट ज़्यादा बेटर है क्योंकि ये भी आपको डेथ में करते हुए दिखेगा। ये रहेगा फिलहाल मेरा इस मैच का अपडेट, इस मैच का और फ्यूचर मैच का अपडेट, डेमो टीम और guys picks, buy sell picks आपको मिलेगा टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम जुड़ जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, मिलते हैं मैच टाइम पे।